हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से रेगुलर current affairs one liner की फॉर्म में और उसके साथ साथ mcq आपको प्रोवाइड कराते रहते हैं। तो कल मैंने 4-5 जुलाई का वन लाइनर का Current Affairs का वीडियो शाम को डाल दिया था। तो आज हम 4, 5 और 6 जुलाई के लगभग 30 Current Affairs के mcq इसमें देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ ऐसे ही रेगुलर स्टडी मटेरियल और अपडेट्स के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। पहला देखते हैं, कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन यानी SCO शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का नया स्थायी सदस्य यानी परमानेंट मेंबर बना है। पहले देखिए इसमें 8 मेंबर थे, अभी हाल ही में नवे मेंबर के रूप में, नाइन्थ मेंबर के रूप में ईरान को इसमें चुना गया है। ठीक है, इस अभी 2023 में इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा है, तो इसकी अध्यक्षता या प्रेसिडेंसी इंडिया के पास है 2023 में, और इंडिया ने ही ये समिट अभी ऑर्गेनाइज की थी, आपने देखा भी होगा न्यूज़पेपर्स में। ठीक है, बात करें ईरान की, ईरान की कैपिटल क्या है आपकी, तेहरान। करेंसी की बात करें तो करेंसी क्या है इसकी, ईरानियन रियाल। ठीक है, ये इसकी करेंसी है। इसके अलावा बात करें एससीओ की, तो पहले इसको शंघाई 5 के नाम से जाना जाता था। ठीक है, शंघाई 5 के नाम से, बाद में 2001 में इसको अपग्रेड किया गया और 2001 से इसको शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जाना जाता है। इंडिया और पाकिस्तान 2017 में इसके परमानेंट मेंबर बने हैं, याद रखिएगा। ठीक है, 2017 में हम इसके परमानेंट मेंबर बने हैं। बात करें इसके मेंबर्स की तो मैंने आपको बता दिया ईरान को मिलाकर और इसमें 9 मेंबर हैं। एक छोटी सी ट्रिक है इसकी बता देता हूं, TRUCKK, ट्रक। ठीक है, तो टी से आपका क्या हो गया, ताजिकिस्तान हो गया, आर से रशिया हो गया, यू से आपका उज्बेकिस्तान हो गया, सी से चाइना हो गया, के से कजाकिस्तान हो गया और के से किर्गिस्तान हो गया। इसके साथ आप इंडिया हो गया, पाकिस्तान हो गया और आपका ईरान। ठीक है, तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9, टोटल ये 9 मेंबर हैं। तो ट्रक इसकी, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए ऑप्शन में ज्यादातर जब आप quiz देंगे तो तुर्कमेनिस्तान देता है, तो तुर्कमेनिस्तान इसका मेंबर नहीं है। ठीक है, तुर्कमेनिस्तान अभी चर्चा में क्यों था ये भी बता देता हूं। तुर्कमेनिस्तान ने अभी एक 5 बिलियन डॉलर की, ठीक है, 5 बिलियन डॉलर की स्मार्ट सिटी बनाई है। ठीक है, स्मार्ट सिटी आप पढ़ेंगे तो फोटो भी दिख जाएगा। इसका नाम है अर्का डाग। ठीक है, अर्का डाग इसका नाम है। ईरान तुर्कमेनिस्तान में ये स्मार्ट सिटी बनाई गई है 5 बिलियन यूएस डॉलर की। ठीक है, आगे चलते हैं। यही देखिए सारे इसके प्रश्न थे। अगला, South Asian football federation championship, जिसको आप शॉर्ट में सैफ चैंपियनशिप बोलते हैं, 2023 का टाइटल किस देश ने जीता? तो इंडिया द्वारा ये टाइटल जीता गया है। भारत ने फाइनल में कुवैत को हराया। ठीक है, फाइनल में इंडिया ने कुवैत को हराया पेनल्टी शूटआउट में 5-4 से।
तो सैफ चैंपियनशिप इस बार भारत ने जीती है। आगे चलते हैं। भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के मुख्य चयनकर्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसमें हाल ही में अजीत अगरकर जी को नियुक्त किया गया है। अजीत अगरकर जी ने 1999, 2003 और 2007 में इंडिया की तरफ से वर्ल्ड कप में भाग लिया है और एक बहुत अच्छे ऑलराउंडर थे, फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर थे। आगे चलते हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा के नए सीईओ और एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो देवदत्त चंद जी को इसमें नियुक्त किया गया है, देवदत्त चंद। अगला, डीजीसीए ने ड्रोन टेक्नोलॉजी के साथ, ड्रोन टेक्नोलॉजी के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो डीजीसीए आपका क्या होता है? Director general of civil aviation, ठीक है, विमानन से संबंधित है, director general of civil aviation. तो इन्होंने ईएएसए के साथ समझौता किया है। ईएसए, इसकी फुल फॉर्म क्या है? European Union aviation safety agency, ठीक है, European Union aviation safety agency, ठीक है, इसके साथ इन्होंने समझौता किया है ड्रोन टेक्नोलॉजी के लिए। ड्रोन से संबंधित एक और प्रश्न भी चर्चा में था, वो काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा जरूर जाएगा किसी ना किसी एग्जाम में। नई दिल्ली में भारत ने सिक्स जी अलायंस किसने लॉन्च किया है? भारत सिक्स जी अलायंस। तो सिक्स जी मतलब सिक्स जी जो नई जनरेशन है, सिक्स जनरेशन, अभी हम फाइव जी है, तो सिक्स जनरेशन के लिए कुछ भारत ने लगभग 200 टेक्नोलॉजीज के पेटेंट्स वगैरह हासिल किए हैं, तो उसी का एक अलायंस बनाया है भारत ने और ये अश्विनी वैष्णव जी द्वारा लॉन्च किया गया, ठीक है, अश्विनी वैष्णव जी द्वारा। इसी के साथ साथ अभी एक और कौन सा अलायंस चर्चा में था? IBCA, international big cat alliance, ठीक है। तो और ये किसने स्टार्ट किया है? इंडिया ने। ये आपका वीडियो के 2022 का जो अभी एग्जाम था उसमें भी पूछा गया था बिल्लियों के लिए, तो इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस भी अभी लॉन्च किया गया था। किस केंद्रीय मंत्री ने अंबाला में कैंटीन स्टोर डिपार्टमेंट डिपो के नए परिसर या नए प्रेमिसेस का, कैंपस का उद्घाटन किया है? तो हमारे जो रक्षा राज्य मंत्री हैं, वैसे रक्षा मंत्री तो हमारे राजनाथ सिंह जी हैं, लेकिन राजनाथ सिंह जी ने नहीं, रक्षा राज्य मंत्री हैं हमारे अजय भट्ट, ठीक है, अजय भट्ट जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। आपसे सीधे भी पूछ सकता है कि कैंटीन स्टोर डिपार्टमेंट डिपो के नए परिसर का उद्घाटन हाल ही में अजय भट्ट जी द्वारा कहां किया गया? तो अंबाला में। शंघाई सहयोग संगठन के 23वें शिखर सम्मेलन का आयोजन किसकी अध्यक्षता में किया जा रहा है? तो मैंने ऊपर ही आपको बता दिया, इंडिया की अध्यक्षता में किया जा रहा है। इंडिया 2017 में इसका मेंबर बना है। हेडक्वार्टर की बात करें अगर एससीओ के, तो एससीओ का हेडक्वार्टर कहां पर मौजूद है? तो इसका जो सेक्रेटेरिएट है, सेक्रेटेरिएट ये आपका बीजिंग में है, ठीक है, बीजिंग में ये मौजूद है। और इसके अलावा इसका एक और देखिए लिम्ब है या अंग है आर ए टी एस, यानी रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है आपका ताशकंद में। ताशकंद ये कहां पर है आपका? उज्बेकिस्तान में, ठीक है। आगे चलते हैं।
और हाँ, इसकी ऑफिशियल लैंग्वेजेस भी कभी-कभी पूछ सकता है आपसे, ऑफिशियल लैंग्वेजेस, तो दो ऑफिशियल लैंग्वेज हैं, एक है आपकी चाइनीज और एक है आपकी रशियन, ये दो इसकी ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं। आगे चलते हैं। भारतीय महिला टीम में जगह बनाने वाली असम की पहली खिलाड़ी कौन बनी है? तो ये बनी है उमा छेत्री जी, ठीक है, उमा छेत्री। राष्ट्रीय तैराकी चैंपियनशिप में किस तैराक ने बैक स्ट्रोक स्पर्धा में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया? तो उन्होंने नया नेशनल रिकॉर्ड स्थापित कर दिया है, ये है माना पटेल जी ने। कोल इंडिया के नए चेयरमैन और एमडी के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो पीएम प्रसाद जी ने इस पदभार को संभाला है, पीएम प्रसाद। अगला देखते हैं, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किस राज्य में छप्पन सौ करोड़ रुपए के नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट की शुरुआत की है? तो ये राजस्थान में की गई है, ठीक है, राजस्थान में। इससे पहले देखिए national highway authority of India ने अभी हाल ही में एक प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया था, नॉलेज शेयरिंग प्लेटफॉर्म, ठीक है, तो ये आपका एनएचएआई यानी national highway authority of India के द्वारा लॉन्च किया गया था, इसको भी याद रखिएगा। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष पद से किसने इस्तीफा दे दिया है? तो हर्ष चौहान जी द्वारा इसे इस्तीफा दे दिया गया है। ये एक संवैधानिक निकाय है, मैंने आपको बताया था हमारे संविधान का पहले जो अनुच्छेद 338 था उसमें national commission for SC and ST ये एक ही बॉडी थी। फिर सन 2003 में आपका नवासीवां संविधान संशोधन अधिनियम लाया गया, नवासीवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लाया गया, जिसके तहत इन दोनों बॉडीज को अलग अलग कर दिया गया है। अब 338 के तहत आता है नेशनल कमीशन फॉर एससी यानी अनुसूचित जाति के लिए आयोग, और अब आता है 338 ए के अंतर्गत नेशनल कमीशन फॉर एसटी यानी अनुसूचित जनजाति के लिए आयोग, और इसी के चेयरमैन पद से हर्ष चौहान जी के द्वारा इस्तीफा दे दिया गया है। नवासीवां संविधान संशोधन याद रखिएगा और अनुच्छेद भी दोनों याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किसने स्वयं सहायता समूहों की महिलाओं द्वारा बनाए गए उत्पादों के विपणन का समर्थन करने के लिए यानी मार्केटिंग के लिए ई सरस मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो देखिए एसएचजी के लिए बहुत फेमस स्कीम है आपकी दीनदयाल अंत्योदय योजना एनआरएलएम यानी नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन, तो इसी से संबंधित यह है दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, इसके लिए ही आपका ई सरस प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है। हवाई निगरानी में पुलिस की सहायता करने के लिए देखिए ड्रोन से जो संबंधित हमने ऊपर प्रश्न पढ़ा था कि director general of civil aviation ने किसके साथ समझौता किया है, तो European Union aviation safety agency के साथ। उसी से संबंधित देखिए ड्रोन से एक और प्रश्न है, हवाई निगरानी में पुलिस की सहायता के लिए किस शहर की पुलिस ने ड्रोन पुलिस यूनिट की स्थापना की है? तो ये चेन्नई ने इसकी स्थापना की है। अपने कम्युनिटी पोस्ट में मैंने ये फोटो भी इसका डाला था, ठीक है। और इसमें देखिए जो आपके जैसे मान लीजिए कोई मेला वगैरह लगा हुआ है किसी लोकल एरिया में, किसी पॉलिटिशियन की सभाएं चल रही हैं, तो उसकी ज़्यादातर बेहतर तरीके से आप एक निगरानी कर सकते हैं। तो लॉ एंड ऑर्डर के लिए काफ़ी अच्छी ये चीज़ है। किस बैंक ने नेशनल ई।
एवेनस सर्विसेज लिमिटेड के साथ, ठीक है, साझेदारी में प्रोजेक्ट वेव पहल के तहत एक डिजिटल सेवा शुरू की है। तो कौन से बैंक ने? तो ये इंडियन बैंक के द्वारा शुरू की गई है। अगला देखते हैं, भारतीय स्टेट बैंक के नए मुख्य वित्तीय अधिकारी यानी चीफ फाइनेंस ऑफिसर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में देखिए मैंने पढ़ाया भी था आपको, इस्तीफा दिया है किसने? चरणजीत सुरिंदर सिंह अन्ना, ठीक है, चरणजीत सुरिंदर सिंह अन्ना, इनकी ये जगह लेंगे। और कौन बना है नया सीएफओ? कामेश्वर कोंडावती, ठीक है, कामेश्वर कोंडावती जी इसके नए सीईओ बने हैं, सीएफओ बने हैं भारतीय स्टेट बैंक के। केंद्र सरकार ने 9 महीने के लिए विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ में फिर से भारत के राजदूत के रूप में ब्रजेंद्र नवनीत को नियुक्त किया है। तो एक फैक्ट आपका यही हो गया कि विश्व व्यापार संगठन में भारत के राजदूत के रूप में ब्रजेंद्र नवनीत को नियुक्त किया गया है। डब्ल्यूटीओ का आपका मुख्यालय कहां पर है? तो जिनेवा में इसका मुख्यालय है, ठीक है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में। और इसकी स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ पचानवे में डब्ल्यूटीओ आपका अस्तित्व में आया था। पहले इसको किस नाम से जाना जाता था? GATT, general agreements of on tariffs and trade, ठीक है, इस नाम से पहले इसको जाना जाता था। बाद में उन्नीस सौ पचानवे में इसका नाम बदलकर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कर दिया गया। और डायरेक्टर जनरल इसकी कौन है? जो पहली महिला बनी थी आपकी, नगोजी ओकोंजो इवेला, ठीक है, ओकोंजो इवेला, ये आपकी पहली महिला इसकी चीफ बनी थी। आगे चलते हैं, किस स्पेस कंपनी ने यूरोपियन स्पेस के लिए डार्क यूनिवर्स का पता लगाने के लिए यूक्लिड लॉन्च किया है? तो किसने किया है? स्पेस एक्स ने, जो एलॉन मस्क की कंपनी है, स्पेस एक्स। निम्नलिखित में से किसने फाइनल में मुंबा मास्टर्स को दो जीरो से हराकर, दो जीरो से हराकर पहली ग्लोबल शतरंज लीग जीती है? तो देखिए सबसे पहली बात इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये पहली ग्लोबल चेस लीग थी और इसमें मुंबा मास्टर्स को हराया किसने? त्रिवेणी कॉन्टिनेंटल किंग्स ने, ठीक है, त्रिवेणी कॉन्टिनेंटल किंग्स ने मुंबा मास्टर्स को हराकर यह टाइटल जीत लिया। आगे चलते हैं, केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने वस्तुतः किस रिवर फ्रंट पर अक्षर रिवर क्रूज लॉन्च किया है? तो साबरमती रिवर फ्रंट पर यह लॉन्च किया गया है, मैंने Current Affairs में पढ़ाया था। इसके अलावा दो और मैंने बताए थे, एमवी गंगा विलास जो कि वाराणसी से असम के डिब्रूगढ़ तक चलाया गया था। इसके अलावा एमवी एम्प्रेस जो भारत का पहला इंटरनेशनल क्रूज है, ये आपका चेन्नई से छोड़ा गया था, कहाँ के लिए? श्रीलंका के लिए, एमवी एम्प्रेस, ठीक है, दोनों याद रखिएगा। नई दिल्ली में अपनी तरह की पहली प्रदर्शनी बैंकिंग ऑन वर्ल्ड हेरिटेज का उद्घाटन किसने किया है? तो मीनाक्षी लेखी जी द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। इसमें जो जी ट्वेंटी ग्रुप के कंट्रीज हैं उनके नोट्स पर अलग-अलग वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स को दिखाया गया है और अपनी तरह की ये पहली प्रदर्शनी थी, नई दिल्ली में आयोजित की गई, ये भी याद रखिएगा।
ये भी काफी चर्चा में था। प्रतिष्ठित क्वाकरेली साइमंड्स यानी क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग के 2023 के नवीनतम संस्करण में भारत के निजी विश्वविद्यालयों में, ठीक है, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज की बात हो रही है, प्रथम रैंक हासिल करके किस विश्वविद्यालय ने महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है? तो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी की रैंक इसमें वन है। वैसे ओवरऑल की बात करें तो पहली रैंक इसमें किसकी है? MIT, Massachusetts Institute of Technology. India की तरफ से टॉप रैंकिंग में कौन है? एक सौ उनचासवें स्थान पर है आईआईटी बॉम्बे। ठीक है, आगे चलते हैं। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने नई दिल्ली में मिशन कर्मयोगी और मध्य कैरियर प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया है। कार्यक्रम किस मंत्रालय द्वारा कार्य-, कार्यान्वित किया जाएगा? तो एनईजीडी होती है, ठीक है, नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन, किसके अंतर्गत? Ministry of electronics and information technology के अंतर्गत, नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन। तो आपका ऑप्शन सी यहां पर अच्छा, सी बिल्कुल ठीक आंसर होगा। स्टार्टअप ट्वेंटी शिखर सम्मेलन भारत जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? तो ये गुरुग्राम में अभी हाल ही में आयोजित किया गया। ठीक है, अगला देखते हैं। ग्राहकों को त्वरित और कुशल लेन देन बैंकिंग समाधान प्रदान करने के लिए किस बैंक ने देश भर के शीर्ष इक्कीस जिला केंद्रों में चौंतीस लेन देन बैंकिंग हब लॉन्च किए हैं? तो किसने किए हैं ये? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया द्वारा इक्कीस जिलों में चौंतीस ट्रांजैक्शन बैंकिंग हब ये लॉन्च किए गए हैं। Housing development finance corp limited HDFC और एचडीएफसी बैंक के निदेशक मंडल ने बाजार मूल्य के हिसाब से दुनिया का सबसे बड़ा बैंक बनाने वाले दोनों संस्थानों के बीच में अब विलय को इसकी मंजूरी बन गई है, तो ये दुनिया का चौथा सबसे बड़ा बैंक बन गया है। नंबर वन पर कौन है? जेपी मॉर्गन चेज। ठीक है, दुनिया का सबसे बड़ा बैंक है जेपी मॉर्गन चेज। ठीक है, आपकी सेकंड रैंक है industrial bank of China, industrial bank of China. तीसरे पर आपका है बैंक ऑफ अमेरिका और चौथे पर आपका आ गया है अब हमारा एचडीएफसी बैंक। ठीक है, आगे चलते हैं। ये भी काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। Institute for economic and peace द्वारा जारी ग्लोबल पीस इंडेक्स, तो सबसे पहले यही याद रखना है, ग्लोबल पीस इंडेक्स कौन जारी करता है? Institute of economic and peace. इसमें भारत का स्थान क्या है? तो भारत का स्थान है इसमें एक सौ छब्बीसवां। लगातार पांच साल, पांचवें साल अफगानिस्तान को सबसे कम शांतिपूर्ण देश बताया गया है। और रैंक वन की अगर बात करें सबसे शांत देश कौन सा है? आइसलैंड। ठीक है, आइसलैंड सबसे पीसफुल कंट्री मानी गई है। ठीक है, तो यही देखिए हमारे अट्ठाईस प्रश्न थे करंट अफेयर्स के चार, पाँच और छह जुलाई के। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। ऐसे ही रेगुलर करंट अफेयर्स के लिए आप प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.